एक बड़ा सा जंगल था और इस जंगल में तीन बहुत ही पुराने मिट्टी के घर थे ये घर सदियों से ऐसे ही थे जंगल की गहराई में ये घर होनी की वज़े से यहां लोगों का आना जाना बहुत ही कम होता था लेकिन उस रात कुछ सैनिक एक पंडित को अधमरी अवस्था में वहां फैंक देते हैं और आपस में बात करते हैं सारे सैनिक चले जाते हैं उनके जाने के कुछ देर बाद पंडित थोड़ा सा होश में आता है और पानी मांगता है पंडित काफी देर तक पानी मांगता रहा लेकिन उस वेरान जंगल में उसे पानी पिलाने वाला कोई नहीं था तभी एक आएक पंडित के चारों तरफ राशनी जगमगाती है और जादूई तीन मिट्टी घर अपने असली स्वरूप में आ जाते हैं फिर तीनों घरों से प्रकाश निकलता है और पंडित पर गिरता है पंडित स्वस्थ हो जाता है वोट था है और अपनी चारों तरफ देखता है और फिर हाद जोड़ कर पूछता है मुझे स्वस्थ करने के लिए शुक्रिया ये अलोकिक शक्तिया आप कौन है तभी जादूई तीन मिट्टी घर अपना परिचे देते है और कहते हैं हम जादूई तीन मिट्टी घर हैं और मैं हूँ बल मैं हूँ बुधी और मैं हूँ यश तुम्हारी पीड़ा हमसे सहा नहीं गया कौन हो तुम और वो लोग कौन थे जिन्होंने तुम्हें इस अवस्था में यहां छोड़ दिया इस जंगल से दूर सोनारपूर राज्ज है वहां के महाराज आदी है और मैं उस रज्ज का पंडित हूँ राज में दो जाती के लोग रहते हैं एक उच्च जाती के लोग बहुत गरीब हैं उन्हें राज में हीन भावना से देखा जाता है मैंने इन दोनों जातियों के भेदबाव को खत्म करने के लिए महराज से विंती किया वा, ये तो अच्छा विचार है, आगे बताओ लेकिन महाराज ने मेरे विंति को ठुकरा दिया और निम्नजाती के लोगों को समाज का हिस्सा बनाने से मना कर दिया समय बीतने के साथ निम्नजाती के लोगों पर अत्याचार बढ़ता गया इन सब से तंग आकर मैंने महाराज के अत्याचार के खिलाफ विद्द्रो किया और उन्होंने मेरा ये हाल कर दिया तुम्हारी सोच महान है और ये काफी अच्छा विचार है समाज के हम सब अभिन अंग हैं तो बहला निम्नजाती समाज से अलग कैसे हो सकते हैं आप सही हैं लेकिन मैं लाचार हूँ निर्बल हूँ और मैं तूट चुका हूँ तुम जिन्ता मत करो आज से हम तीन मिट्टी जादुई घर तुमारे साथ हैं तभी जादुई तीन मिट्टी घर से जोट निकलती है और पंडित के अंदर समा जाती है उसके बाद पंडित बलवान, बुधिमान और एक राजा की तरह यश्मान हो जाता है और फिर अचानक पंडित जोर-जोर से हसता है और देखते ही देखते राक्षिस में बदल जाता है तुम सब कितने आसानी से मेरे मन-कडंत कहाने में फस गए यहां न कोई राजा है और ना ही कोई राज्य मैं हूँ छालिया राक्षस लेकिन मैं शक्तहीन था और जब मुझे अपने गुरू से पता चला कि इस जंगल में जादूई तीन मिट्टी घर है जो किसी की भी किस्मत पदल सकते हैं तो मैंने ये सारा खेल रचा अब मैं अपने शक्तियों से पूरे गाउं को खत्म कर दूँगा और फिर हम राक्षस अपनी दुनिया बसाएंगे तुम भूलो मत हमने तुमें शक्ति दिया है तो हम चीन भी सकते हैं ये कभी नहीं हो सकता क्यूंकि तुम तीन मिट्टी के घर हो और तुम तीनों की शक्ति मुझ में है इसके बाद जादूई तीन मिट्टी के घर चलिया राक्षस पर जादू करते हैं लेकिन चलिया राक्षस पर उनके जादू का कोई भी असर नहीं होता मैंने पहले ही कहा था मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता है राक्षस उस पर बैठ कर आसमान में उड़ते हुए गाउं की और जाता है और फिर कुछ राक्षसों को ले कर आता है आज तक हम चुप चुप के जीते आया हैं लेकिन अब नहीं अब हम सर उचा करके जिएंगे डर के नहीं जाओ और जाकर गाउं में हमला कर दो सबको बंदी बना लो इसके बाद सारे राक्षस गाउं के अंदर चले जाते हैं और गाउं में हमला कर देते हैं चारों तरफ लोग भागने लगते हैं ये सब दूर से जादोई तीन मिट्टी घर देख लेते हैं अंचाने में हम से बहुत बड़ी भूल हो गई है लेकिन हम उसे रोके कैसे? सिर्फ एक रास्ता है हमें चांदनी रात का इंतजार करना होगा उस दिन हम तीनों की शक्तियां समान होती हैं इसलिए हम आसानी से एक हो सकते हैं तुम सही कह रहे हो ये कहकर जादोई तीन मिट्टी घर फिर से पुराने घर में बदल जाते है इधर चलिया राक्षस दिन बदिन गाव वालों पर अत्याचार करने लगा वो सब को जंजीरों में बांध कर रखता था अगर कोई उसके इच्छा के विरोध काम करता था तो वो उसे माल डालता देखो इस बार खेती अच्छी होनी चाहिए याद रहे अगर किसी ने भी काम में कोई भी कमी की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा तो अभी कौन से अच्छा हो रहा है हम तुम्हारे डौकर बन गया है हमारी पत्निया तुम्हारी दासी और हमारे बच्चे तुम्हारे खेलने के समान हाँ हाँ ये सही कह रहा है वैसे भी खेती करके क्या होगा जब हमें भर पेट खाना ही नहीं मिलेगा चुप करो अगर और एक शब्द किसी के मूँ से निकला तो याद रखना आज के बाद आधा पेट खाना भी नहीं मिलेगा और फिर सब भूके मरोगे इसलिए हम जैसा कह रहे हैं वैसा ही होना चाहिए नहीं तो सब मरोगे बिचारे गाउं वाले मजबूर थे बेना चाहते हुए भी राक्षसों का गुलाम बन कर जी रहे थे कुछ दिन बाद चांदनी रात आ जाती है और जादूई तीन मिट्टी घर अपने स्वरूप में आ जाते है हमें एक होने का समय आ गया है हाँ चलो अब हम एक हो जाते हैं इसके बाद जादूई तीन मिट्टी घर एक हो जाते है और फिर जादूई मिट्टी घर से तरंगे निकलती है जिसके कारण चलिया राक्षस खीचता हुआ जंगल के अंदर जादूई मिट्टी घर के सामने आ जाता है तो मुझे यहां लाने की तुमारी चाल थी चाल? चाल तो तुमने किया था और इसलिए हम तीन जादूई मिट्टी घर एक हो गये हैं ताकि हम अपनी गलती को ठीक कर पाएं अच्छा तो तुम लोग मुझे आ रहा होगे इसके बाद चलिया राक्षस जादूई मिट्टी घर पे तरह तरह की जादू करता है लेकिन उसका कोई भी जादू जादूई मिट्टी घर पर काम नहीं करता बहुत हो गया अब हमारा जादू देखो तब जादूई मिट्टी घर छलिया राक्षस के शरीर से सारा जादू खींच लेता है। उसके बाद उसे जलाकर राक कर देता है। फिर जादूई मिट्टी घर अलग होकर जादूई तीन मिट्टी घर में बदल जाता है। चलो ये तो गया अब गाउं को ठिक करना है फिर जादूई तीन मिट्टी घर से एक साथ एक रौशनी निकलती है और गाउं तक चली जाती है रौशनी को देखकर सारे राक्षस डर जाते है